पार्टी के वरिष्क नेता केंद्रिय मंत्री माननिय अनुराग ठाकुर जी पार्टी के वरिष्क नेता और केंद्रिय मंत्री स्री राजीव चंद सेखर जी हैं मेरा विनम्र निवेदन है माननिय अनुराग जी से कि आपको संबोधित करें धन्यमाद संजे भाई नमस्कार गमंडिया गटबंदन और इस गटबंदन के नेता और इससे पोशित समर्थित लोग कभी भारत का हित नहीं सोच सकते हैं भारत कैसे कमजोर हो कैसे भारत के हितों को नुकसान पहुंचा जाए और कैसे भारत विरोधी अजंडे को कैसे हवा खाद पानी दिया जाए ये सब चिंता इसे जुड़े लोग करते हैं और इसमें दिन रात लगे रहते हैं बारत लंबे समय से दुनिया को बता रहा था कि न्यूस क्लिक भी प्रचार का एक खतरनाक वैश्विक जाल है और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कैसे गमंडिया गठबंदन अगर मैं कहूं तो कॉंग्रेश, चीन, न्यूस क्लिक सभी एक भारत विरोधी गरबनाल से जुड़े हुए हैं कॉंग्रेश, चाइना, न्यूस क्लिक अपार्ट ओफ अंबलिकल कॉर्ड और ये इस से सिध होता है, क्योंकि कुछ लोगों को तो ये भी आदत थी की, और मैं नाम लेके भी कह सकता हूं कि राहुल जी की नकली महबत की दुकान में चीनी समान के साफ नजर आने लगा है चीन के प्रती प्यार ये दिखता था और भारत के खलाव दुश प्रचार ये विदेशी जमीन पर भी और विदेशी न्यूस अजंसियों के माद्यम से भी प्रोपगेंडा के तहत होता था एक अजंडा था एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया केमपेंड ये लोग चलाते थे और इनके यहां सारा समान चीनी है और चीन को सम्मान है और जब मैं न्यूस क्लिक की बात करता हूं तो चीन के द्वारा सम्पोषित ग्लोबॉल मीडिया संस्तान जिसके द्वारा ये फंडिंग हुई है न्यूस क्लिक की अगर मैं बात करूं इसकी फंडिंग की भी तो जब भारत में इसके खिलाफ जो इसके रेड हुई और रेड पांच दिन तक चली उसमें कहां कहां से पैसा लिया गया कितने पैसे आए वो सब जानकारियां भी मैं आपको देने वाला हूँ कि क्या क्या उस समय हुआ उस समय भी प्रशन उठे थे कि आखिरकार ये फंडिंग एक्दम से कैसे और कहां से आए अगर आप इनकी फंडिंग का जाल देखेंगे तो विदेशी नेविल राय सिंगं ये सिंगं को ये सिंगं फिल्म की बात ने कर रहा है ये निवेल रॉय सिंगम ने इसकी फंडिंग की और फंडिंग उसको कहां से आए निवेल रॉय सिंगम को चाइना पीछे से करता है और इसमें निवेल रॉय का जो सीधा संपर्ख है कॉमनिस पार्टी ऑफ चाइना के प्रोपगेंडा आम के साथ है जो चाइनिस मीडिया कंपनी माकू ग्रूप के साथ ऐसा किसने कहा जिसके ओपर कॉंग्रेस अरन्ने विपक्षिदल बड़ी बड़ी बाते जिन अखबारों के बारे में करते हैं नहीं पुष्टी की है पुष्टी उस बात की कि जो भारत ने दो साल पहले कह दिया था हमने 2021 में निउस क्लिक के बारे में खुलासा किया कि कैसे विदेशी हाथ भारत के खिलाफ है कैसे विदेशी प्रोपगेंडा भारत के खिलाफ है और ये एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया कैमपेन में कॉंग्रेस और विपक्षी दल भी उनके समर्थन में जुड़कर सामने आये थे उस समय उनके किसंगिं लोगों ने ट्वीट किये ये कॉंग्रेस के निताओं के ट्वीट है एक, दो, तीसरा ये खुलकर उनके साथ थे ये चौथा और फिर कॉंग्रेस आई तो कॉमनिस पार्टी तो जब चाइना का समर्थन करना और उनके लोगों का जंडा तो ये एक और साथ में है फिर बाकी त्रिनमूल कॉंग्रेस कैसे पीछे रहती वो भी साथ में आगे बड़े-बड़े पत् इसके खिलाफ कारवाई कर रही है मैं इस पर भी आऊंगा मित्रो ये जो इसकी फंडिंग है उसके साथ साथ मैं एक बात ये भी कहना चाहता हूँ फंडिंग तो ये कर रहे थे निउस क्लिक को चाइनीज कंपनिया नेविल रॉयल सिंगम के माध्यम से लेकिन जो इनके सेल समयनते हमारे हिंदोस्तान के कुछ लोग हो गए थे जब इनके खिलाफ कारवाई हुई तो उनके पक्ष में आकर खड़े हो गए और जो चाइना के नेरेटिव को बनाने के लिए ये लोग साथ में जुड़कर खड़े हो गए भारत के भोले भाले लोगों को भ्रमित किया गया दुश्परचार के माध्यम से और एक जूटा प्रोपोगेंडा ये फ्री न्यूस के नाम पे फेक न्यूस प्रोशने वाले हैं और इनका समर्थन करके अपना राजनितिक उल्लू सीधा करने वाली कॉंग्रेस पार्टी और अन्य दल ये फ्रीडम और प्रेस के नाम पर इनके साथ जुड़ गए अब ये जो नियूस क्लिक को जो पैसा आया ये रूट भी कहां कहां से हुआ ये गौतम नवलक्खा का नाम तो आपने सुना ही होगा ये भी एक आरोपी है किस केस में अलगार परिशद के मौइस्ट लिंक में जो भीमा कारोगाओं भीमा कोरेगाओं केस है उसमें अभी तक जेल में ये हाउस अंडर हाउस एरेस्ट है यूए पी ये लगा हुआ है इनके उपर और यही नहीं न्यूस क्लिक को शुरू होने के कुछ महिनों के बाद इक क्रोड़ रुपे दिये गए और इन क्रोड़ रुपे जब मिले तो उसमें से डेड़ क्रोड़ रुपे एक इलेक्ट्रीशन को दे दिया अरे डेड़ क्रोड़ पे एक इलेक्ट्रीशन को दे दिया तब तो कॉं प्रीमियम उस पर मिला लॉस मेकिंग कंपनी के शेरों पर जब आर्टिफिशली एन्हांस प्रीमियम मिलता है बड़ा चाकर पैसा मिलता है उस पर तो कोई सवाल खड़ा नहीं करते लेकिन प्रॉफिट मेकिंग कंपनीयों के शेरों पर ये सवाल खड़ा करते हैं जब भारत इसी कंपनी के उपर कारवाई करता है तब तो उस पर सवाल खड़े होते हैं लेकिन ये चीनी गंद की बदबू जब दुनिया भर में फैलती है और जो अमेरिका का एक अख़बार इसके उपर अपनी रिपोर्ट निकालता है तो दिखाता है कि ये फॉरंड मीडिया ने कैसे एक्सपोज किया है निउस क्लिक को और चाइना के साथ साथ कॉंग्रिस पार्टी का हाथ भी इसमें कैसे उसका सवियोग समर्तन करने में है और ये फॉरंड प्रेस के प्रोपगेंडा और अजंडा पर हम भारत को टुकड़े टुकड़े नहीं होने देंगे चाहे कॉंग् एडी पिंजरे में बंद तोता होती थी लेकिन आज अगर वो एडी कारवाई निउस क्लिक जैसी फरजी संस्ताओं के खिलाफ करती है तो उसके उपर ये प्रशंचन खड़ा करते हैं ये गलत सूचना के खिलाफ मिस इंफॉर्मेशन के खिलाफ युद है और ये युद ज जारी रहना चाहिए भारत सरकार की एजंसियों ने अगर कदम उठाए हैं तो भारत के खिलाफ दुष्परचार करने वाले जो चाइना का अजेंडा लेकर दुनिया भर में नेरेटिव खड़ा करने का प्रयास कर रहे हैं जो अंतराश्ची एकवार ने भी बात कही है तो उसको मैं आपके सामने रख रहा हूं और ये एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया अजंडा नहीं चलेगा अडवानी जी ने एक बार बहुत पहले पारलेमेंट में कहा था कि जब देश के खिलाफ कोई खड़ा होता है तो उसमें हम सब कोई कठे हो कर आना चाहिए और उन्हे तो ये भी कहा था कि किस तरह से कौरव और पांडब भी एक जुट हो गे थे जब तीसरा कोई सामने आकर खड़ा हुआ था लेकिन दुरभाग्य देश का ये है कि कॉंग्रेस ने विदेशी लोगों के साथ हाथ मिलाने का प्रयास किया और यहीं नहीं जब इनको निमंतरन मिला सोनिया जी को राहुल जी को कब मिला जब अलंपिक्स खेल हुए तो कॉंग्रेस पार्टी को भी गांधी परिवार को भी वहां पर नियोता दिया गया और यह लोग उस समय चाइना भी गए खेल देखने गए थे खेल करके आ गए वहां पर एक एग्रिमेंट साइन करक अगे जहां पर high level exchange होना था दो पाटियों के बीच में अब पता नहीं किस तरह का high level exchange होना था ये तो 2017 में हमको जुलाई में देखने को मिला जब डोकलाम में अतिकरमन करने का प्रयास उस समय चीन की सेना ने किया तो हमारे सेना के जवानों ने मूँ तोड़ जवाब उनको दिया लेकिन राहूल गांदी जी उस समय चीन के अधिकारियों के साथ डिप्लोमेट के साथ हाथ भी मिला रहे थे खाना भी खा रहे थे ना जाने क्या रणीती और क्या-क्या एक्स्चेंज कर रहे थे ये से पदा चलता है कि जो 2008 मेन को agreement हो गया था उस समय एक payment भी की गई थी पेमेंट किसको की गई पेमेंट की गई थी राजीव गांदी फांडेशन को और ये राजीव गांदी फांडेशन को जो पेमेंट की गई दोहदार पांच साथ के बीच में ये किसलिए की गई और ये उस समय की गई जब सोनिया गांदी जी UPA की और वही UPA सरकार जिसके ओपर लाखो करोड के भष्टाचार के गंबीर आरोपी है वो नेरेटिव के लड़ने के लिए क्या इनको चाइना के लोगों का सहयोग लेना पड़ेगा या चाइना के समर्थक ऐसी एजंसियों का सहयोग लेना पड़ेगा जो एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया केंपेंच चलाते हैं उनका सहयोग लेना पड़ेगा और ये नैशनल एननेसी की जो चेर परसन थी जो UPA मैं कहूंगा उस समय सोनिया गांदी जी तो क्या ये पैसा और ये पार्टी उस समय से ही इस काम में लगी है और ये एग्रिमेंट भी साइन किसी और ने नहीं किया चाइना के वाइस प्रेजडेंट उस समय के स्टेंडिंग कमेटी के मेंबर सी पी सी पॉलिट बियोरो के सी जेंग पिन और उनके कॉंग्रेस के जनरल सेक्टरी राहुल गांदी जी के बीच में हुआ आखिरकार इस एग्रिमेंट में क्या लिखा है ये 2017 में भी देखने को मिला कि राहुल गांदी जी देश के साथ तो कड़े नहीं हुए लेकिन उस समय उनके अधिकारियों के साथ रहे इसका अगला उधारन आपको देखने को मिलता है जब कैंबरिज में कैंबरिज जज बिजनेस स्कूल में मार्च 2023 में राहुल गांदी जी ने बड़े बड़ा चड़ा कर चाइना की प्रेजबी की फोर्स आफ नेचर कहा एस्पारिंग सुपर पावर कहा भारत की तो बढ़ाई नहीं कर पाए भारत का अपमान ही करते रहे और डेमोक्रेसी इंडिया इस अंडर आटैक कहते रहे लेकिन चाइना का समर्थन करते रहे और ये जो हमारा पाक उकुपाइड कश्मीर है उससे गुजरने वाली वन बेल्ट वन रोड इसको लेकर भी चाइना बेल्ट एंड रोड इनिशेटिव को लेकर उनके जिस तरह से उगुणगान करते रहे ये अपने आप में दिखाता है कि ये एक ही गरब नाल के तीनों हिस्सा है कॉंग्रेस, चीन और निउस क्लिक क्यो ना हो ये एक बार नहीं कई बार देखने को मिला और एक और कड़ी इसमें अगले उनके दोरे पे जुड़ जाती है जब इंडियन अमेरिकन मुस्लिम काउंसिल ने जिनके उपर आप देखेंगे राहूल गांदी जी के अमेरिका दोरे में साथ-साथ रहे सायोगी रहे, आयोजन में रहे और इनके खिलाफ त्रिपुरा सरकार ने मुकदमा भी किया कि जस तरह से फेक निउस फिलाने का काम किया गया और ये IEMC वही है जो निउस क्लिक के समर्थन में उस समय भी आये थे चोर-चोर मुसेरे भाई कहां-कहां इकटे होते हैं ये आप सब के सामने नजर आया और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो जैनलिस्ट हो प्रेस गिल्ड से हो या कोई अपने अवार्ड वापसी गैंग हो ये सब लोग इकटे हो जाते हैं समय समय पर एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया कैंपेन के लेकर उस अजंडा को लेकर और न्यूस क्लिक भी उसमें एक कैसी एहम भूमिका निबा रही थी और ये कॉंग्रेस बैग्ड या फिर मैं कहूं जो कॉम्मिनिस पार्टी बैग्ड भी जो पैसे उनको ये टेररिस्ट को भी एक एकटिविस्ट बना देते है ये टेरोिस्ट को भी एक्टिविस्ट बना देते हैं और ये न्यूस क्लिक जो चलाई जाती किसी और के द्वारा नहीं पुरकास्थाव द्वारा चलाई जाती है जो पीपी के न्यूस क्लिक स्टूडियो प्राइबेट लिमिटीड है इसको पैसा भी किसकिस से प्राप्त तो स्पश्च तोर पे दिखता है कि यह जो नेविल रॉज सिंगम है इन्हों नहीं यहां पर 27 करोड 51 लाख रप्या निउस क्लिक में दिया जो आगे जाकर इस में से गौतम नवलखा को भी 20 लाख 53,000 पे गए हैं और एक बपदित्या सिना जो आईटी सेल मेंबर है कॉमिनि सी लाख रपिया उनको भी गया है तो कॉमिनिस्ट भी कैसे कॉंग्रेस से पीछे रहेंगे सब ने कहीं न कहीं से कुछ ना कुछ लिया है तो नीज क्लिक के पीछे खेल कॉमिनिस पार्टी ऑफ चाइना और कॉंग्रेस पार्टी जो हमारी हिंदोस्तान की है उनका सब का य बने जिनको इतना बड़ा बना दिया गया है लेकिन इतना जुरू कहूंगा ये शुरू तो की गई थी चाइना का नेरेटिव खड़ा करने के लिए दुनिया भर के कॉंटिनेंट्स में लेकिन किस तरह से कॉंगरेस पार्टी ने इसको साथ में ले लिया भारत विरूधी अ कि न्यूस क्लिक के समर्थन में आके पूरी कॉंगरेस पार्टी खड़ी हो गे थी इनके साथ ही खड़े हो गे थे एक गमंडिया गटबंदन के लोग इसका एक हिस्सा बने रहे और किवल यही नहीं मैं शरीमान अरविंद केजरिवाल जी कैसे पीठे रहते आखिरकाल वो क्या शरीमान अरविंद केजरिवाल जी और मनी सिसोधिया जी इनके जिस एंजियोग में यह पार्टनर हैं हिस्सेदार हैं क्या उनके माध्यम से भी न्यूस क्लिक की कोई फंडिंग हुई है क्या देश को बताना चाहेंगे तो चाइना का पैसा भारत विरोध में एक न्यूस क्लिक के माध्यम से लगे और उसमें कॉंग्रेस से लेकर बाकी दल भी साथ में जुड़ जाएं तो अपने आप में दिखता है कि अपने आप में दिखता है कि कैसे यह न्यूस क्लिक कॉंग्रेस कॉम्मिनिस्ट चाइना न्यूस क्या कर रहे हैं वो आपको दिखी रहा है मैं बात पर आपको अंत में इतना ही कहूंगा कि यह सारे ट्वीट्स और मैंने आपको दिखाए आज मेरा उन लोगों से कहना है कि आप जो धुआ ही धुआ है कुछ ना हुआ है आपने धुआ तो बहुत फिलाने का काम किया भारत के खिलाफ अजंडा फिलाने का काम किया न्यूस क्लिक के समर्थन में खड़े हुए विदेशी अजंसियों विदेशी ताक्तों के साथ मिलकर सत्ता में आने के लिए देश वरोधी ताक्तों के साथ खड़े हुए आपने अजंडा भी वहाँ पे चलाया लेकिन आज जब एक विदेशी मीडिया हाउस ने उस प्रॉपोगेंडा और एजंडा को पूरी विश्व के सामने खोल कर रखा है तो मेरा आप से सवाल है कि क्या आप देश को राहूल गांदी जी जवाब दोगे कि ये दोजार पांच साथ में जो राजीव गांदी फांडेशन ने पैसा लिया वो कहां कहां खर्चुआ जो हाई लेवल आपने मीटिंगे करनी थी वो क्या चाइना के साथ हुई क्या निउसक्लिक एक उसका हिस्सा है क्या कॉंग्रेश सी निउसक्लिक बारत गरोधी गरब नाल से जुड़े हुए हैं और मेरा सवाल समस्त गमंडिया गठबंदन ये विपक्ष के लोगों से है कि क्या आपने भी समय समय पर इस माध्यम से पैसा जो कहीं न कहीं से आया आप लोगों ने भी उसका इस्तमाल किया है और ये एंटी इंडिया सिंगम जो नेवल रॉय स हो जो भारत के खिलाफ अजन्डा चला रहे हैं फैक्ट छेकर के नाम पर या चाइनीज चेकर इन मीडिया मीडिया फ्रीडम के नाम पर ये भारत में एक प्रोपोगेंडा क énormément की लिए आए है और मैं तो कॉंग्रेश के बार में अंत में इतना ही कहूंगा from 1962 to 2022-2023 Congress has not changed a bit the physical and intellectual space of India has been yet again handed by Congress to China on a platter Soros se Singham China se Congress Party tak ye sab alliance partner dikhte hain Bharat ke khilaaf anti-India agenda break India agenda को लेते हुए एक समय था महात्मा गांदी जी ने quit India चलाया था ये anti-India और break India चला रहे है इससे बड़ा दुर्भाग्य क्या होगा शरीमान राहूल गांदी जी देश को जबाब दें देश पूछना चाहता है आखिर आपके हाथ इन सब के साथ कैसे जुड़े है और कॉंग्रेस के हाथ और कहां कहां इन anti-India propaganda में जुड़े हुए धन्यवाद मेरा निवेदन है माननी है राजीव चंदर सेखा जी से यापको संभवजीद करें माननी है राजीव जी I will be very brief my friend and colleague Anurag भाई has laid out in extensive detail the threat represented by misinformation and how some countries are actively fanning misinformation in our country with the help of some news platforms in India and with the help of and to help some political parties in India I want to quickly share with you this is neither a new revelation nor is it something that is happening for the first time a couple of years ago over a thousand accounts on social media had to be removed when they were identified as ISI Pakistan's ISIPR linked who were fanning misinformation and violence in India then a few months ago there were another thousand plus accounts that were removed that were being sponsored by and operated by Kalistani elements again fanning again fanning misinformation and violence and lies and hatred against the government of India and our leadership this new revelation further reinforces the threat that our country our democratic society our open media faces when a group of people and vested interests get together invest in platforms and these groups operate in remarkable coordination they cross post they share each other's content they share a remarkably common consistent goal lies and hatred about our honorable prime minister lies and hatred about the government fanning communal disharmony and incitement we have seen this in Manipur recently we have seen this in the farmer's agitation there is a remarkable convergence of strategy and they fan a consistent narrative and ironically as Anuragbhai said there is one political leader who is consistent with this narrative these narratives that are put out by platforms like NewsClick and other platforms that are operating in concert are echoed almost blandly in a similar fashion by this political leader Rahul Gandhi who goes abroad and says exactly the same things democracy is under danger the judiciary is compromised the EVMs are compromised which is exactly the narrative that these platforms put out I don't want to say any more accepting to say this is neither simple nor is it some innocent activity this is a complex conspiracy this is a network of operators being funded being fanned by vested interests outside the country who are opposed to India's rise opposed to India's confidence in the global community of nations opposed to a growing economy and growing presence in the global value chains across the board in manufacturing and innovation misinformation is a real danger to our democracy and every time as again Anurag Bhai said there is an attempt to reign in misinformation these platforms jump along with their friends and rally behind the false cover of free speech the right to free speech as guaranteed in our constitution is certainly not and must not and should not be a cover for misinformation directed at our nation's rise and therefore this revelation that a foreign country is actively funding platforms that are launching and are have launched and continue to launch vitriol against our government our country our society our religion our faith is something that all of us should be very aware of and we should all get together and have a consensus on how to fight misinformation in the coming years and coming days thank you no sadara mantra sujit chakur danik bhaskar और जिसको लेके रिपोर्ट एक विदेशी अख़बार ने आप सब के सामने दी और जब भारती अजंसी और भारत की अजंसी ने उसके उपर कारवाई की थी तो तो यहीं के कई पत्रकारों ने कई मीडिया हाॉसेज ने कई विपक्ष के निताओं ने उसके उपर प्रशन च दिन खड़े किये थे लेकिन एक बात मैं कह दूं कि सच ना तब छिपा था ना आज छिप रहा है यह एजंडा जो विदेशी है यह देश के सामने भी आया है अब दुनिया के सामने भी आया है लेकिन एक बात तो खुलकर सामने आ गई कि राहुल गांदी जी की विदेश क या देश की स्क्रिप्ट कहां से लिख कर आती है ये तो पता चली ही गया होगा गरबनाल का हिस्सा कौन कौन है जहां तक कारवाई की बात है वो कारवाई अलग-लग जिन की जिम्मेदारी हो अपने कारवाई कर भी रहें लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि ए गठ गमंडिया आकर खड़े हुए थे आज उनके उपर एक गंभीर आरूप है कि देश विरोधी ताक्तों के साथ ये खड़े हैं सत्ता में आने के लिए किसी भी स्थर तक गिरने के लिए त्यार खड़े हैं और ये पैसे के द्वारा चलाया गया फेक नेरेटिव फेक न्यूस एक टेरिस् देखिए वो जो अपनी कारवाई कर रही है समय समय पर जब वो कारवाई पूरी होती उसके बाद वो अगले कदम भी उठाते हैं उस पर भी मैं ज्यादा कुछ नहीं कह पाऊंगा लेकिन मैंने एक छोटा सा उधारन दिया जो उनकी रिपोर्ट में भी सामने आया कि कैसे सर्वसिज लेने के लिएक इलेक्ट्रीशन को डेड़ कुरोड रुपया दिया गया और यहीं नहीं कैसे कॉम्मिनिस्ट पार्टी के वहां से पैसे दिये गे आईटी सेल के व्यक्ति को मैं नाम भी आपको पड़के सुना दिया था नाम याद है आपको कि फिर पोड़ना पड़ेगा याद है आप चल सकते हैं तो जहां कॉम्मिनिस्ट पार्टी के यह देखो मैं आपको फिर दिखा देता हमें एक और प्रबीर प्रुकास्था को तो जो डिरेक्टर है उनको तो पैसा दिया ही ग गए कॉम्मिनिस्ट पार्टी के बपदित्या सिना को गौतम नवलक्खा को और यह वो लोग हैं जो मौस्ट लिंक के लिए जाने के यूए पीए इसके उपर लगा हुआ है नवलक्खा के उपर तो यह कोई छोटी मूटी साजिस नहीं यह गंभीर आरोब भी हैं और उस प पताने की पैसे लिए की नहीं लिए आप मेंसे कितने लोगों ने इन से पूचा है पिछले दो साल के अंदर आखिरकार कॉंग्रेस पार्टी ने पैसा कॉम्मिनिस पार्टी से क्यों लिया दूसरा सवाल यह है कि न्यूस क्लिक में पैसा किन किन पत्रकारों को और किन किन जो देश विरोधी अजंडा चलाने के लिए था वो लोग सामने आकर जवाब देने चाहिए अजंसियां तो अपनी कारवाई करेंगे उन लोगों को भी साफ सामने आना पड़ेगा राहुल गांदी जी को जवाब देना ही पड़ेगा आखिरकार ये चाइना के साथ पाकिस् एक बड़े पेपर में भी वहाँ पर भी लिखा गया तो आज इनको इसका उत्तर देना ही चाहिए अभी जब विराजीव जे अपनी बात कर रहे थे तो उन्होंने एक बात पर आपका प्रकाश डाला है कि समय समय पर देखा गया कि पाक दवारा प्रायोजित या चाइना दवारा प्रायोजित ऐसे विदेशी बहुत सारे चैनल्स या फिर ऐसे प्लैटफॉर्म्स जिसके माध्यम से भारत विरोधी अजंडा चलाया जाता है एंटी इंडिया ब्रेक इंडिया कैंपेन चलाया नियमों के तहट समय समय पर कारवाई की भी जाती है लेकिन ये लगातार प्रयास जारी है अरे ये बाहर से कोई करे तो समझ आ सकता है देश के अंदर बैठ कर उनका टूल बनने वाले जो लोग है उनके उपर सवाल खड़ा होता है कि विदेशी प्रॉपगेंडा के ये ए और शरीमान अरविंद केजरिवाल जी और मनीश सिसोधिया जी ये भी बताएं जिस NGO के हिस्सेदार है क्या उन्होंने भी नियूस क्लिक जैसी संस्ता को फंड किया है देखिये जो बाहर की बाते हैं वो तो करेंगे जो हमें करना सरकार के नाते हैं लेकिन जो नकली मुहबबत की दुकान में चीनी समान जिनके है राहूल गांदी जी वो तो देश को बताएं कि आखिरकार ये गठ जोड जो है ये जो दोजार पांच साथ से पैसा राजीव गांदी फांडेशन में ले रहें अब तक कितना पैसा ले चुके हैं कहां कहां खर्च किया जो हाई लेवल इन्फॉर्मेशन देनी थी वो क्या दिया जो विदेशी प्लैटफॉर्म पे जाके भारत विरोधी बातें करते हैं चाइना की तारीफों के पुल बांते हैं राहुल गांदीजी और भारत को नीचा दिखाते हैं क्या वो यहां पर इस बात का जवाब देंगे कि ऐसे और कितने प्लैटफॉर्म है जहां पर चाइना फंड कर रहा ह और कॉंग्रेस पार्टी को उसकी जानकारी है अगर भविश्य में उनके खिलाफ कारवाई होगी तो जैसा न्यूस क्लिक के मामले में आकर खड़े हुए और फ्रीडम आफ प्रेस के नाम पर दुहाई दे रहे थे क्या उस समय भी कॉंग्रेस पार्टी भारत विरोधी ऐसे मगाली में थे खड़ा होगी अधीडी प्रेस सव फिस्टेशा होंगे अधीडिक विस्टेश्टाफल दो सब दोर्स्टोन के ऑनगेशन होगी टार्टी में बढ़िए विस्टेशे थे छातिवधी पर्ट यह ओंगधीड ऐसे माहींूगेशन प्रौन गुराइं मुद्ट देखिए अभी बहुत सारी ऐसी जानकारिय जो शायद मैं आपसे सांजा ना भी कर पाऊं लेकिन इतना जरू कहुंगा ये जो भारत को तोड़ने का या भारत विरोधी अजंडा कुछ लोग कई वर्षों से चला रहे हैं अब ये न्यू टेकनोलोजी का उपयोग करके भी भारत की छवी को खराब करने के लिए भारत के बारे में दुश्परचार करने के लिए भारत में फेक न्यूस को बढ़ावा देने के लिए freedom of press के नाम पर ये अपनी दुकान चला रहे हैं और इसके ऐसे बहुत सारे सबूत समय समय पर मिलते हैं और उचित कारवाई भी की जाती है ये विदेशी हमले होंगे भविश्य में भी लेकिन बात ये है विदेशी हमलों के सामना करने के लिए क्या Congress Party भारत के लोगों के साथ खड़ी है या विदेशी हमले करने वाली अजंसियों के साथ खड़ी है सवाल ये है और आज ये दिखता है कि दिस गमंडिया गटबंधन इस अ कोईलिशन विच बिलीव इन कोलीशन और कोलाप्ष इनका तक्राव और पतन होना ही है इस गटबंधन का कमनेश महारत एक्ष्प्रेस तुनार की जब ये साथ खड़ी है इनकी इनकी इडिया सब्सक्राइब और आप देखोगे ऐसे जो फरजी बाड़ा था उसके खिलाफ कारवाई भी हुई इसको बड़ा स्ट्रीम लाइन किया गया है कि विदेशी पैसा कोई भी आएगा तो एक इस बैंक के खातों में आएगा फिर वहाँ से जहां खर्चों का जानकारी देनी पड़ेगी नहीं तो वर्षों वर्षों तक लोगों ने तो ये एक ऐसा प्लैटफॉम बना दिया था जहां विदेशी धन का दुरुपयोग दे को लिए भी प्रयाज हमारी सरकार में ही किये हैं See let me say two things here. One, Mr. Rahul Gandhi has signed the agreement with the Communist Party of China for a high level exchange and all that. I don't know what kind of exchanges they are going to do but definitely yes, there was exchange of funds which came to the Rajiv Gandhi Foundation. They didn't come clean on that. That is one. And second, Mr. Rahul Gandhi while time and again on the foreign soil, he was speaking, making anti-India remarks kind, I mean showing the, showing to the world that China is doing extremely well. keeping presses for China but at the same time, speaking against the democracy in India. Now, this new, which we knew from the 2021 when we took the action against NewsClick, but then also Congress Party came in favor of NewsClick. Now, the question arises is, now when a foreign newspaper came out that how the Chinese government and their money has been used by one of the media corporation to create the narrative about China across continents. and for that they have also funded this Naval Roy Singh Singh and you further funded the NewsClick for the fake news and the propaganda against India and the money trail has been looked into by the enforcement agencies in 2021. The probe is on but at that time when the action was taken, it was the Congress Party and the Gamandiya Ghatbandhan. This UP Alliance, which came in support of this NewsClick and such platforms in the name of freedom of press, but this freedom of press is nothing, but these such platforms were doing the fake narrative against India and this is not acceptable. बाल बाहत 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 ब